Good morning students, Bhagwandas Todi college की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम नया फाइलम ले रहे हैं जिसका नाम है पोरीफेरा। और पोरीफेरा का मतलब हम जानते हैं कि ये जो एनिमल होते हैं इनकी बॉडी पोरस होती है, छिद्रित शरीर होता है। और जिन भी एनिमल्स का शरीर जो होता है जिस पर छिद्र पाए जाते हैं बहुत सारे, परफोरेटेड बॉडी, उसको हम क्या कहते हैं, ऐसे संघ को क्या कहते हैं, पोरीफेरा कहते हैं। और पोरीफेरा के जो मेंबर होते हैं अधिकतर डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, दो जर्म लेयर पाई जाती हैं। ये सब अपन जो जनरल कैरेक्टर है इसके डिस्कस करेंगे। लेकिन मुख्य जो इसका कैरेक्टर है, एक्सक्लूसिवली कैरेक्टर जो इसका है वो क्या है, पोरस बॉडी, छिद्रित शरीर का पाया जाना इनका विशिष्ट लक्षण है, इसलिए इनको पोरीफेरा भी कहा जाता है। तो अपन इसके आज के वीडियो के अंदर जनरल कैरेक्टर्स की बात करेंगे कि पोरीफेरा के जनरल कैरेक्टर्स क्या हैं। पोर, पोरस का मतलब पोर होता है, फेरो टू बियर क्या मतलब है इसका, देखिए पोरस का मतलब है पोर और फेरा का मतलब है टू बियर, मतलब धारण करने वाले। पोरीफेरा, पोर को, छिद्रों को धारण करने वाले वो जंतु क्या कहलाते हैं, पोरीफेरा कहलाते हैं। तो ये इनका मुख्य रूप से एक्सक्लूसिवली कैरेक्टर है, पोरस बॉडी। तो अपन जनरल कैरेक्टर्स इसके पढ़ते हैं जिसमें अपन बात करते हैं मुख्य लक्षणों की, general characters of this phylum. इस फाइलम के जनरल कैरेक्टर्स हम पढ़ने वाले हैं जिसमें अपन इसके मुख्य लक्षण जो पढ़ेंगे, सबसे पहला मुख्य लक्षण मैंने बताया कि बॉडी is porous, छिद्रित शरीर होता है। और जो छिद्र शरीर के बाहर पाए जाते हैं और उनको हम कहते हैं, अनेक छिद्र जो पाए जाते हैं बॉडी के ऊपर उनको ऑस्टिया कहते हैं। जबकि एक सिंगल छिद्र जिसके द्वारा शरीर से जो ओपन होता है उसको हम कहते हैं ऑस्कुलम। क्या सबसे पहला बॉडी पोरस, छिद्रित शरीर पाया जाता है, body porous, each pore known as ostia. प्रत्येक छिद्र को जो शरीर के बाहर पाया जाता है उसको किस नाम से जाना जाता है? ओस्टिया के नाम से जाना जाता है। और a single large opening, a single large opening और पोर नॉन एज ऑस्क्यूलम। ये मुख्य बात है, ओस्टिया एंड ऑस्क्यूलम। ओस्टिया जो है शरीर पर जो अनेक सारे छिद्र हैं छोटे-छोटे, उनको तो कहते हैं ओस्टिया, जबकि जो बड़ा छिद्र पूरा जो शरीर है इनका, वो एक सिंगल बड़े छिद्र के द्वारा शरीर से बाहर निकलता है और खुलता है, उसको हम ऑस्क्यूलम कहते हैं। तो पानी क्या होगा, कहाँ से एंटर करेगा इसके शरीर के अंदर? ओस्टिया नामक भाग से या छिद्रों से पानी वाटर प्रवेश करेगा। और ये ज़्यादातर सेसाइल जंतु होते हैं, स्थानबद्ध होते हैं, एक ही जगह पर पाए जाते हैं, है ना। लोकोमोशन इनमें नहीं पाया जाता, गमन जैसे और जंतु आप देखते हैं उनमें लोकोमोशन पाया जाता है, लेकिन पोरीफेरा के सदस्यों के अंदर लोकोमोशन नहीं पाया जाता। ये एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। तो जो पोरस बॉडी हो गई, छिद्रित शरीर हो गया, अनेक छिद्र पाए जा रहे हैं, प्रत्येक छिद्र को ओस्टिया नाम दे रहे हैं जहाँ से पानी प्रवेश करता है, और शरीर जो होता है बाहर की तरफ एक बड़े छिद्र से खुलता है जिसको ऑस्क्यूलम कहते हैं। ये बातें हमने लिखी। और क्या कैरेक्टर है इसका, अब हम कह सकते हैं water enter from ostia and exit from osculum. समझ गए? ये बात समझने की है कि पानी जो प्रवेश करेगा इनके वाटर वैस्कुलर सिस्टम, सॉरी, इनमें जो एक तंत्र पाया जाता है, नाल तंत्र पाया जाता है, उस नाल तंत्र के अंदर जो है पानी हमेशा ओस्टिया नामक छिद्र से प्रवेश करेगा और बाहर कहाँ से निकलेगा? ऑस्क्यूलम नामक छिद्र से बाहर निकल जाएगा। अब इनके शरीर की बात करें, ये तो इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जो सबसे पहले हमने लिखा है, मुख्य लक्षण। अब इनकी बॉडी की बात करें तो इनका बॉडी का शरीर कैसा होता है इनका मुख्य, मुख्य रूप से बॉडी एसिमेट्रिकल, असममित शरीर होता है, डिप्लोब्लास्टिक होता है। डिप्लोब्लास्टिक का मतलब दो जनन स्तरों से बना होता है। जब शरीर एक्टोडर्म और एंडोडर्म दो जनन स्तरों से जब बना होता है, दो जर्म लेयर जब पाई जाती हैं, तो ऐसी कंडीशन कहलाती है डिप्लोब्लास्टिक। तो ये जंतु कैसे होते हैं पोरीफेरा के? डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, सममिति इनमें नहीं पाई जाती है ना। तो अब डिप्लोब्लास्टिक एनिमल हैं ये, तो शरीर के ऊपर कितनी जर्म लेयर पाई जाएंगी? Two. Body asymmetrical diploblastic, made up of Two germ layer, ectoderm and endoderm. ठीक है, तो ये इसमें एक बात है। अब इसमें जो इंट्रासेलुलर स्पेस होता है, इसके अंदर जो, अ, कोशिका के बीच में वहाँ पे मीजनकाइम भी मान सकते हैं। मीजनकाइम क्या होती है कि अनडेवलप कंडीशन के अंदर पाई जाने वाली मीजोडर्म होती है। तो मीजनकाइम भी पाया जा सकता है, लेकिन मुख्य रूप से दो जनन स्तर ही पाए जाते हैं। एक को हम बोलते हैं एक्टोडर्म, एक को बोलते हैं एंडोडर्म। और जब अपन इनका वो सेक्शन करते हैं या देखते हैं तो इनको एक्टोडर्म एंडोडर्म को एक नाम दिया गया है जिसको हम कोइनोडर्म और पिनेकोडर्म भी कह सकते हैं। लेकिन मुख्य रूप से वो क्या है, एंडोडर्म और एक्टोडर्म ही है। तो बाह्य, बाह्य पाई जाने वाली कोशिका की जो सतह होती है, बाह्य पाई जाने वाली कोशिकाएं हैं और कुछ अंदर पाई जाने वाली हैं। तो इस प्रकार से इसमें कुछ अरेंजमेंट होता है जिसकी हम बात कर रहे हैं। डिप्लोब्लास्टिक अरेंजमेंट होता है। Sponge are, sponges are mostly sessile, so locomotion absent. जो स्पंज होते हैं अधिकतर स्थानबद्ध होते हैं, एक ही जगह तली से चिपके हुए पाए जाते हैं आधार पर, है ना। कोई भी सबस्ट्रेटम हो सकता है, चट्टान से चिपके हुए पाए जा सकते हैं, समुद्र की जो रेत होती है उससे चिपके हुए पाए जा सकते हैं, लेकिन ये पौधे की तरह चिपके हुए होते हैं। तो ऐसी कंडीशन कहलाती है सेसाइल स्टेज, स्थानबद्ध अवस्था। ठीक है, तो जब स्थानबद्ध है एक ही जगह है तो इसका मतलब इनमें गमन नहीं पाया जाएगा, लोकोमोशन एब्सेंट होगा। तो ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर है इनका। तो अभी अपनों ने जो ये पढ़ रहे हैं, मुख्य मुख्य लक्षणों की अपन बात करते हुए चल रहे हैं कि पोरीफेरा के जो सदस्य होते हैं, क्यों इनको पोरीफेरा कहा जाता है और इनका मुख्य लक्षण क्या है। ठीक है, तो अब इसमें हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट कैरेक्टर की। और स्पंज में क्या हो सकता है, देखिए सिमेट्री की हमने बात की, सिमेट्री तो नहीं होती इसमें। ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कैसा होता है, संगठन की कोटि कैसी पाई जाती है इसमें, कोशिकीय स्तर का सेल लेवल टिश्यू लेवल का होता है, ऊतक स्तर का ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है, शारीरिक स्तर जो होता है जिसको हम बोलते हैं। और क्या क्या होता है, और इसके कैरेक्टर की बात करें तो इनमें देखिए, हाँ, स्पाइक्यूल्स पाई जाती है, जो स्पॉन्ज में जो स्केल्टन पाया जाता है, ठीक है, और वो स्केल्टन कैसा हो सकता है, सिलिका की बनी स्पाइक्यूल्स पाई जा सकती हैं। Body supported by Body supported by skeletal structures made up of made up of calcium carbonate, silica और मे बी स्पॉन्जिन फाइबर और मे बी स्पॉन्जिन फाइबर। देखिए क्या मतलब है इस बात का, हम ये कहना चाह रहे हैं कि इन जंतुओं का जो कंकाल होता है, कंकाल पाया जाता है इनके अंदर, तो इनका शरीर किसके द्वारा सपोर्टेड रहता है? कंकाल का कार्य क्या होता है? कंकाल का कार्य होता है शरीर को सहारा प्रदान करना। तो इनके शरीर में सहारा प्रदान करने के लिए कंकाल पाया जाता है और वो कंकाल कैल्शियम कार्बोनेट की बनी कंटिकाओं का बना होता है, है ना, और या फिर सिलिका का बना हो सकता है या फिर स्पॉन्जिन फाइबर का बना हो सकता है। तो क्या पाई जाती है इनमें? स्पाइक्यूल्स या कंटिकाएं पाई जाती हैं। तो कंकाल किस रूप में पाया जाता है? हम कह सकते हैं skeleton in the form of spicules, कंटिकाओं के रूप में कंकाल पाया जाता है जो शरीर को सहारा प्रदान करता है। और ये जो कंटिकाएं हैं ये कैल्शियम कार्बोनेट की बनी हो सकती है, जिसको अपन इसके अभी पढ़ेंगे, इसमें जो इसमें क्लास आती है कैल्केरिया, है ना, और फिर एक होती है हेक्सेटनिलिडा, और एक होती है क्लास जो होती है जिसमें स्पॉन्जिन फाइबर पाए जाते हैं, डेमोस्पॉन्जिया। तो इस तरीके से सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबल कौन सी होती है? स्पॉन्जिन फाइबर जिसमें होते हैं वो क्लास के मेंबर जो होते हैं सबसे ज़्यादा फ्लेक्सिबल होते हैं। तो इस तरीके से कंटिकाएं जो पाई जाती हैं वो कंकाल बनाती हैं, कंकाल को सहारा प्रदान करती हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट कैरेक्टर की अगर अपन बात करें तो इनमें देखिए जो इनमें इंटरसेलुलर स्पेस पाया जाता है उसमें जो मुख्य रूप से कैनाल होती है या जो नलिका होती है उसमें कोलर्ड सेल्स या कोएनोसाइट सेल्स पाई जाती है। क्या? कोलर्ड सेल्स और choanocyte cells are found in inner spaces. आंतरिक जो परत होती है उसके ऊपर ये कोइनोसाइट सेल्स पाई जाती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट कोशिका होती है इनके शरीर की और ये इनका एक विशिष्ट लक्षण भी है। और इसमें और क्या हो सकता है, माउथ एब्सेंट होता है मोस्टली इसके अंदर। और ये किस क्या करती है, sponge feed on particle of organic matter, feeding upon organic matter and digestion by choanocyte cells. Choanocyte cell के द्वारा पाचन की क्रिया होती है, उसमें भोजन का पाचन होता है। और भोजन किस प्रकार के ग्रहण करता है ये, ऑर्गेनिक मैटर यानी कि कार्बनिक पदार्थों के रूप में भोजन ग्रहण करते हैं ये। और इन जंतुओं के अंदर जो नर्वस सिस्टम होता है वो एब्सेंट होता है कंप्लीटली। रेस्पिरेशन जो होता है आउटर सरफेस के द्वारा होता है, एक्सक्रेशन भी आउटर सरफेस के द्वारा होता है। लिख लेते हैं अपन, respiration by outer surface of body. शरीर की बाह्य सतह से श्वसन होता है, क्योंकि विशिष्ट रूप से अभी इसमें क्या नहीं पाए जाते, विशिष्ट रूप से अभी इसमें संरचनाएं अभी बनी नहीं है, इस वजह से इसमें नहीं पाए जाते। विशिष्ट संरचनाएं ना पाई जाने के कारण इसमें श्वसन कहाँ होता है, बाह्य सतह के द्वारा ही श्वसन होता है। अब श्वसन के बाद अगर हम बात करें तो उत्सर्जन की बात करें तो उत्सर्जन भी इसमें बाह्य सतह के द्वारा ही होता है। क्या होगा, एक्सक्रीशन या उत्सर्जन। Excretion also takes place by outer surface of the body. उत्सर्जन भी जो है मुख्य रूप से शरीर की बाह्य सतह के द्वारा क्या होता है, कंप्लीट होता है। अब इसमें अगर हम रिप्रोडक्शन की बात करें तो क्या रिप्रोडक्शन इसमें पाया जाता है। नर्वस सिस्टम की बात करें तो नर्वस सिस्टम मोस्टली एब्सेंट होता है।
नर्वस सिस्टम एब्सेंट। आप जानते हैं कि तंत्रिका तंत्र सबसे पहले कहाँ जाकर के, इससे आगे वाला जो फाइलम आएगा सिलेंट्रेटा, वहां जाकर के तंत्रिका तंत्र जो होता है उसका निर्माण पूरा हो जाता है, लेकिन यहाँ पे तंत्रिका तंत्र नहीं पाया जा रहा, मतलब सबसे पहले वहीं पे देखने को मिलता है सिलेंट्रेटा के अंदर। तो चलिए अपनों ने इसके उत्सर्जन की बात की, तंत्रिका तंत्र की बात की, इसमें श्वसन तंत्र की बात की, भोजन कैसे कर रहा है उसकी बात की, कहाँ डाइजेस्ट हो रहा है ये भी हमने इसकी बात की, जो मेन कैरेक्टर चल रहे हैं पोरीफेरा के। अब इसके अपन रिप्रोडक्शन की बात कर लेते हैं, रिप्रोडक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर लेते हैं। इनके अंदर एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों प्रकार का रिप्रोडक्शन पाया जाता है, ठीक है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन मुख्य रूप से जेम्यूल्स या बड्स के द्वारा संपन्न होता है। Asexual and sexual both type of reproduction found, दोनों प्रकार का प्रजनन पाया जाता है इसमें, एसेक्सुअल और सेक्सुअल। एसेक्सुअल किसके द्वारा पूरा होता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय जेम्यूल्स, मुख्य रूप से क्या है, जेम्यूल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ये स्पंज का मेन कैरेक्टर है कि जेम्यूल एक विशेष प्रकार की संरचना होती है जिसमें क्या होता है कि जंतु अपने चारों तरफ एक कोट बना लेता है प्रोटेक्टिव एडवर्स कंडीशन के अंदर, और कोट बना करके फिर वो अपनी सुरक्षा करता है, ठीक है ना। तो जब भी अनुकूल परिस्थिति आती है फिर इस जेम्यूल से क्या बन जाता है, एक नई मुकुल निकल जाती है और एक नया पोरीफेरा का मेंबर या स्पंज बन के तैयार हो जाती है। और ये कई कई हजारों साल तक ये जेम्यूल समुद्र में ऐसे ही पड़े रहते हैं और जब अनुकूल परिस्थिति आती है तब ये उसमें बदल जाते हैं। तो gemmules are the characteristic feature of phylum Porifera, ठीक है। तो इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन आप जानते हैं जेम्यूल्स के द्वारा, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको पता ही है, वो तो स्पोर और ओवा के द्वारा। Sexual reproduction by sperm and ova, ठीक है, इसके द्वारा संपन्न होता है। और कोई अपन पॉइंट ऐड कर सकते हैं क्या इसमें? और पॉइंट अपन ऐड करना चाहें तो देखिए फर्टिलाइजेशन कैसा होगा, पानी के अंदर होगा, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, क्योंकि पानी के अंदर ये स्पर्म और ओवा को छोड़ रहे हैं तो कहाँ होगा, वहीं पे ही संपन्न होगा, जाहिर सी बात है। तो अपन इसमें देख रहे हैं स्पॉन्ज के अंदर रीजनरेशन की पावर भी पाई जाती है, फर्टिलाइजेशन भी होता है, क्लीवेज होलोब्लास्टिक होता है, फर्टिलाइजेशन जो होता है इसमें एग डेवलप होता है, फ्री स्विमिंग लार्वा स्टेज पाई जाती है इसमें। क्या होता है, Larva stage present, sponge के अंदर लार्वा पाया जाता है किसी किसी में। और इसमें और बात करें अपन तो देखिए canal system are present, canal system are, canal system जो होता है, अ, नाल तंत्र इनका एक विशिष्ट लक्षण है जिनके अंदर जल क्रॉस करता है, ऑस्टिया से प्रवेश करता है और फिर ऑस्कुलम के द्वारा बाहर निकलता है। तो तीन प्रकार का एस्कन, साइकन और ल्यूकेनोइड प्रकार का कैनाल सिस्टम पाया जाता है। Ascon type, Sycon type and leuconoid type. ठीक है, तो तीन प्रकार का जो कैनाल सिस्टम इसमें हमें देखने को मिलता है इन जंतुओं के अंदर। तो ये हमने पोरीफेरा के इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स की बात। एक और चीज़ जो है रीजनरेशन कैपेसिटी पाई जाती है, रीजनरेशन कैपेसिटी रिच। देखिए रीजनरेशन या पुनरुद्भवन की अद्भुत क्षमता इनके अंदर पाई जाती है। पुनरुद्भवन का मतलब है इनके शरीर का कोई भी पार्ट टूट करके गिर जाता है तो उससे नया स्पंज बन करके तैयार हो जाता है। तो ये हमने आज के, अ, लेक्चर के अंदर जो है वीडियो में पोरीफेरा संघ जो है उस पोरीफेरा संघ के विशिष्ट कैरेक्टर जितने भी हैं उनके बारे में हमने बात की। ठीक है, और सबसे स्पेसिफिक फीचर इस संघ का क्या है, शरीर का छिद्रित होना, ये इसका इंपॉर्टेंट कैरेक्टर, तो आपको ये ध्यान रखना है। सो, इस लेक्चर के अंदर इतना ही, आगे के वीडियो के अंदर अपन इसके, अ, क्लासेस और ऑर्डर्स की बात करेंगे। सो, तब तक थैंक you.